नमस्कार दोस्तों, आज के इस सेशन में अपन पिछले छः महीने के करंट अफेयर के 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पर चर्चा करने वाले हैं। प्रत्येक क्वेश्चन एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट और सिलेक्टेड होगा। आप कोई भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, अगर आपने ये 50 क्वेश्चन अच्छे से कवर कर लिए हैं, इनके साथ मैं जो भी स्टेटिक्स gk और आसपास के फैक्ट बताऊंगा उनको आपको जरूर कवर करना है, जिससे कि पिछले 6 महीने का करंट अफेयर आपका अच्छे से कवर हो जाएगा। सिंगल क्वेश्चन इस क्लास से बाहर नहीं जाएगा। ये है अपनी एक गिव अवे सीरीज जिसमें आप कैसे पार्टिसिपेट कर सकते हो। तो इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना और इस क्लास में मैं आपसे कुछ क्वेश्चन पूछूंगा जिनके आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। जो भी बच्चे राइट आंसर देंगे उनमें से दो बच्चों को सिलेक्ट किया जाएगा। उसके बाद उनसे पूछा जाएगा आप किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, उस एग्जाम से रिलेटेड उनको जो भी बुक चाहिए उनमें से दो बुक हम उनके एड्रेस पर कोरियर करेंगे। तो आप इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हो। जो भी क्वेश्चन पूछता हूँ उसके राइट आंसर कमेंट बॉक्स में दे देना। अगर आपका नंबर आएगा तो आपसे हमारी टीम कॉन्टैक्ट करेगी। आज का पहला क्वेश्चन क्या है, झारखंड के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? झारखंड के नए सीएम बने हैं चंपई सोरेन। हेमंत सोरेन की जगह चंपई सोरेन बने हैं। हेमंत सोरेन पर एक ईडी की कार्रवाई हुई थी जिसके बाद इनको जेल जाना पड़ा और चंपई सोरेन नए झारखंड के मुख्यमंत्री के रूप में चुने गए। जो चंपई सोरेन है वो झारखंड मुक्ति मोर्चा के उपाध्यक्ष हैं। 2005 से लगातार सरायकेला के विधायक हैं और इन्हें झारखंड टाइगर के नाम से जाना जाता है। बात की जाए झारखंड के स्टेटिक्स gk की, तो झारखंड की स्थापना 15 नवंबर 2000 को हुई थी। राजधानी रांची है। वर्तमान में मुख्यमंत्री चंपई सोरेन है। राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन है। विधानसभा की 81 सीट है, राज्यसभा की 6 सीटें हैं, लोकसभा की 14 सीटें हैं और जो बेतला राष्ट्रीय उद्यान है वो झारखंड में है। इंपॉर्टेंट है, 3 स्टार कर लेना। बेतला राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? झारखंड के अंदर है। मैप में झारखंड यहाँ पर लोकेटेड है। बिहार के दक्षिण में, उड़ीसा के उत्तर में, वेस्ट बंगाल के पश्चिम के अंदर यहाँ पर झारखंड राज्य स्थित है। अगला क्वेश्चन, सुल्तान इब्राहिम किस देश के राजा बने हैं? तो मलेशिया। मलेशिया के राजा बने हैं सुल्तान इब्राहिम और मलेशिया के 70वें राजा बने हैं। 31 जनवरी 2024 को इन्होंने पद ग्रहण किया था। सुल्तान इब्राहिम है, उनका संबंध है मलेशिया के जोहोर राज्य से और जो मलेशिया है वहां पर राजा को राजा नहीं बोला जाता है, वहां पर राजा को यांग डी पटवान एंगोंग बोला जाता है और प्रति 5 वर्ष के अंदर वहां पर राजा का चुनाव होता है। यह है सुल्तान इब्राहिम जो कि मलेशिया के 70वें राजा है। बात की जाए मलेशिया के स्टेटिक्स gk की, तो मलेशिया की राजधानी है कुआलालंपुर। प्रधानमंत्री है अनवर इब्राहिम। मुद्रा है मलेशियाई रिंगगिट। मलेशियाई रिंगगिट मलेशिया की मुद्रा है। मलेशिया दक्षिणी पूर्वी एशिया में स्थित देश है। यहाँ पर ये एशिया महाद्वीप है जिसमें चाइना, इंडिया, अफगानिस्तान, पाकिस्तान ऐसे देश है। यहाँ पर दक्षिण पूर्व के अंदर यहाँ पर मलेशिया पड़ता है जिसकी राजधानी कुआलालंपुर है। अगला क्वेश्चन, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने 2024 में अपने कार्यकाल का कौन सा बजट पेश किया है? तो छठवां बजट। यानी वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने 1 फरवरी 2024 को जो बजट पेश किया था, अंतरिम बजट पेश किया था, वो उनके कार्यकाल का छठवां बजट है। ठीक है, लगातार छठवीं बार बजट पेश करने वाली पहली महिला वित्त मंत्री बनी है और लगातार 6 बार बजट पेश करने वाली दूसरी वित्त मंत्री बने हैं। दूसरे वित्त मंत्री, इस, इसका मतलब ये हुआ जो मोरारजी देसाई है उन्होंने सबसे अधिक बार 10 बार बजट पेश किया है, उनके बाद 6 बार बजट पेश किया निर्मला सीतारमण ने और छह बार बजट पेश करने वाली या सबसे अधिक बजट पेश करने वाली पहली महिला वित्त मंत्री कौन है? तो वो निर्मला सीतारमण है। आप सारी चीज़ों को अच्छे से क्रिस्टल क्लियर रखोगे, ठीक है। ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं। इसके अलावा पेपरलेस बजट था, अट्ठावन मिनट का भाषण था। इतना छोटा क्यों था? क्योंकि ये अंतरिम बजट था। अंतरिम बजट किस वजह से पेश किया गया? अप्रैल मई के अंदर लोकसभा के आम चुनाव होने हैं, इसके चलते यहाँ पर अंतरिम बजट पेश किया गया है। आने वाले साल के लिए कमाई और जो खर्चे की योजना होती है उसको बजट कहा जाता है, ठीक है। यानी अगले साल अपन कमाई किस माध्यम से करेंगे, कितनी करेंगे और फिर खर्च किस माध्यम में कितना करेंगे, उस योजना को बजट कहा जाता है। संविधान के अनुच्छेद 112 के अनुसार एक वर्ष के केंद्रीय बजट को वार्षिक वित्तीय विवरण कहा जाता है। तो संविधान के अंदर ये लाइन मैंने इसलिए डाली है, एक चीज को आप हाईलाइट कर लेना, संविधान में कहीं भी बजट शब्द का प्रयोग नहीं किया गया है। अनुच्छेद 112 में वार्षिक वित्तीय विवरण शब्द का प्रयोग किया गया है। अगला क्वेश्चन, उत्तर भारत का पहला मानव डीएनए बैंक किस संस्थान में बनाया जा रहा है? डीएनए की फुल फॉर्म होती है डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड, और जो उत्तर भारत का पहला डीएनए बैंक है वो बीएचयू के द्वारा स्थापित किया जा रहा है। बीएचयू यानी बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी। बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी है, उसका जो जंतु विज्ञान विभाग है उसके ज्ञानेश्वर लैब के अंदर ऑटोमेटेड डीएनए एक्सट्रैक्टर मशीन लगाई गई है। एक्सट्रैक्टर का मतलब आप समझते हो, अगर किसी भी चीज़ को किसी चीज़ से अलग करना होता है या फिल्टर करना होता है तो अपन एक्सट्रैक्टर मशीन का प्रयोग करते हैं। जो ऑटोमेटेड डीएनए एक्सट्रैक्टर मशीन है वो क्या काम करेगी? जो भी जैविक सामग्री है जिसमें खून हो गया, लार हो गया, बाल हो गया या कोई भी ऊतक है, उसमें से डीएनए निकालने का काम करेगी ये मशीन। और इसके द्वारा होगा क्या, डीएनए अलग करने के बाद इसके माध्यम से भविष्य की किसी भी महामारी का लोगों पर प्रभाव समझने में आसानी होगी। यह है ऑटोमेटेड डीएनए एक्सट्रैक्टर मशीन। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। उंगलई थेड़ी उंगल ओरिल योजना किस राज्य में शुरू की गई? तो तमिलनाडु राज्य ने शुरू की है उंगलई थेड़ी उंगल ओरिल योजना। ये जो उंगलई थेड़ी उंगल ओरिल है उसका मतलब क्या होता है, हिंदी में अर्थ क्या होता है? तो हिंदी में इसका अर्थ होता है आपके दरवाजे पर सेवाएं लाना। इसका मतलब इस योजना में क्या किया जाएगा आपको स्पष्ट हो गया होगा। इस योजना के माध्यम से सार्वजनिक सेवा वितरण में सुधार और विभिन्न योजनाओं के क्रियान्वयन में तेजी लाने की दिशा में कार्य किया जाएगा। तमिलनाडु का स्टेटिक्स gk क्या है? तो तमिलनाडु की राजधानी है चेन्नई, राज्यपाल है आर एन रवि, मुख्यमंत्री है एम के स्टालिन। विधानसभा की दो सौ चौंतीस सीटें हैं, राज्यसभा की 18 सीटें हैं, लोकसभा की 39 सीट है। प्रमुख त्योहार है पोंगल, ठीक है, आपको ध्यान रखना है, प्रमुख त्योहार है पोंगल। जल्लीकट्टू तमिलनाडु का सबसे लोकप्रिय खेल है। तमिलनाडु यहाँ पर मैप में लोकेटेड है। राज्यों की कुछ प्रमुख योजनाएं आपको बता देता हूं, क्योंकि यहाँ पर आपने जैसे उंगलई थेड़ी उंगल ओरिल योजना तमिलनाडु राज्य सरकार की पड़ी है, उसी प्रकार श्री रामलला दर्शन योजना छत्तीसगढ़ राज्य सरकार की है। लेक लड़की जिसका मतलब होता है प्यारी बेटी योजना है वो महाराष्ट्र सरकार की है। इंदिरा गांधी मुफ्त स्मार्टफोन योजना राजस्थान सरकार की है। राजस्थान की जो पुरानी कांग्रेस सरकार है उसकी ये योजना थी। शक्ति योजना कर्नाटक राज्य सरकार की है। सशक्त महिला ऋण योजना है वो हिमाचल प्रदेश सरकार की है। लाडली बहना योजना मध्य प्रदेश सरकार की है। नंद बाबा दुग्ध मिशन योजना है उत्तर प्रदेश सरकार की है। आसरा पेंशन योजना है वो तेलंगाना राज्य सरकार की है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
इंटरनेशनल वुशु फेडरेशन के द्वारा महिला एथलीट ऑफ द ईयर 2023 किसे चुना गया? तो चुना गया है नाओरेम रोशिबिना देवी। नाओरेम रोशिबिना देवी को इंटरनेशनल वुशु फेडरेशन के द्वारा महिला एथलीट ऑफ द ईयर 2023 के लिए चुना गया था। ठीक है, तो ये फोटो है नाओरेम रोशिनेमा देवी की। ठीक है, मणिपुर राज्य की है। और जो रोशिबिना देवी है उन्होंने एशियन गेम्स 2022 के अंदर सिल्वर मेडल और एशियाई गेम 2018 के अंदर ब्रॉन्ज मेडल जीता था। इसके अलावा जो साउथ एशियन गेम्स हुए थे 2019 के अंदर, इसमें उन्होंने गोल्ड मेडल जीता था। 2023 के लिए इनको अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया था। वुशु जिसको कुंग फू बोलते हैं, ये एक चीनी मार्शल आर्ट है। ठीक है, ये चीन की एक मार्शल आर्ट है। प्रमुख पुरस्कार अपन देख लेते हैं। जब आपने एथलीट ऑफ द ईयर 2023 का पुरस्कार देखा है तो सारे पुरस्कार मैं साथ में कवर करवा देता हूं। ठीक है, बलावाटनिक अवार्ड है वो राहुल आर नायर, मेहुल मलिक और तन्मय भरत को दिया गया था। फिल्म फेयर अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार रणबीर कपूर को दिया गया था। फिल्म फेयर अवार्ड में ही सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड आलिया भट्ट को दिया गया था। करनाल सी के नायडू अवार्ड है और रवि शास्त्री और फारूक इंजीनियर को दिया गया था। आईसीसी पुरुष T twenty I cricketer of the year 2023 का खिताब सूर्य कुमार यादव को मिला है। ICC one day cricketer of the year 2023 का खिताब विराट कोहली को दिया गया है। यूपी गौरव सम्मान है वो डॉक्टर रितु करिधल श्रीवास्तव और नवीन तिवारी को दिया गया है। वीएसआई पुरस्कार है दीपा भंडारे को दिया गया है। तो ये सारे प्रमुख पुरस्कार जो पिछले 6 महीने में पड़े हैं उसका रिवाइज मैंने आपको करवा दिया है। अगर आपको वीडियो की क्वालिटी, कंटेंट की क्वालिटी और मेरी मेहनत अच्छी लग रही है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा लाल वाला बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, बेल वाला आइकन प्रेस कर देना, जिससे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलती रहेगी। इसके अलावा अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो ये मिलेगी Telegram channel पे। Telegram channel ज्वाइन करने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram channel की लिंक है, वहां से आप Telegram channel को ज्वाइन कर सकते हो। आप हमसे Instagram पर भी जुड़ सकते हो। gk Tips आप सर्च करोगे तो इस प्रकार अपनी एक आईडी है जिसको आप सर्च करके Instagram पे जुड़ सकते हो और Instagram आईडी की लिंक भी मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगला क्वेश्चन, आर चंपक लक्ष्मी का निधन हो गया है, वो कौन थी? तो इतिहासकार थी आर चंपक लक्ष्मी जिनका निधन हो गया है। प्रतिष्ठित इस इतिहासकार, भारतीय इतिहास कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष और जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के ऐतिहासिक अध्ययन केंद्र में प्रोफेसर आर चंपक लक्ष्मी का निधन हो गया है। चंपक लक्ष्मी का जन्म है 1932 में वर्तमान तमिलनाडु के श्रीरंगम में हुआ था। यह है चंपक लक्ष्मी की एक फोटो। हाल ही में वे निधन कौन कौन से हैं उसका रिवाइज मार लेते हैं। शास्त्रीय गायिका डॉक्टर प्रभा अत्रे का निधन हुआ है जो कि किराना घराने से संबंधित थी। फिल्म निर्माता वीनू का निधन हुआ है। हॉलीवुड एक्टर क्रिश्चियन ओलिवर का निधन हुआ है। संगीत सम्राट उस्ताद राशिद खान का निधन हुआ है। जर्मनी के दिग्गज फुटबॉलर फ्रांज बेकनबाउर का निधन हुआ है। तमिल सुपरस्टार और राजनेता विजयकांत का निधन हुआ है। भारतीय अमेरिकी शिक्षाविद वेद प्रकाश नंदा का निधन हुआ है। इसके अलावा अगला क्वेश्चन क्या है? एक समंदर मेरे अंदर पुस्तक को किसने लिखा है? तो संजीव जोशी। संजीव जोशी ने लिखा है एक समुंदर मेरे अंदर पुस्तक को। ठीक है, ये है क्या? तो ये कविता संग्रह है जिसके अंदर 75 कविताओं को संग्रहित किया गया है। डॉक्टर संजीव कुमार जोशी है, उन्हें ये पुस्तक लिखी है एक समुंदर मेरे अंदर। 2023 की कुछ प्रमुख पुस्तकें कौन कौन सी है उसको एक बार रिवाइज कर लेते हैं।
एलन मस्क की पुस्तक है वाल्टर इसाकसन, ठीक है। नथिंग बट द ट्रूथ पुस्तक लिखी है ऋषभ शाह ने। Monsoon a poem of love and longing पुस्तक है अभय कुमार की। How prime minister decided Neerja Chaudhary ने लिखी है। कृष्णा दे सेवंथ सेंस है वो ए के भट्टाचार्य की पुस्तक है। India rising memorial of a scientist R Chidambaram और सुरेश गंगोत्रा की पुस्तक है। Vajpayee a ascent of the Hindu right 1924 से 1977 पुस्तक लिखी है अभिषेक चौधरी ने। इसके अलावा beyond cricket a life in many words C D Gopinath ने लिखी है। N T R a political biography K Ramachandra Murthy ने लिखी है। आज़ाद गुलाम नबी आज़ाद ने लिखी है। Irfan a life in movie सुबा सुब्रा गुप्ता ने लिखी है। रिफ्लेक्शन लिखी है नारायण वागुल ने। ये जो गुलाम नबी आज़ाद की पुस्तक आज़ाद है उसका कवर पेज है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। डिजिटल डिटॉक्स पहल को किस राज्य ने शुरू किया है? तो कर्नाटक। कर्नाटक राज्य सरकार ने डिजिटल डिटॉक्स एक पहल शुरू की है। क्या है? तो कर्नाटक सरकार all India game developers forum के साथ साझेदारी में डिजिटल डिटॉक्स पहल को शुरू किया है। उद्देश्य क्या है? डिजिटल दुनिया में अत्यधिक समय बिताने के खतरों के बारे में जागरूकता बढ़ाना। इस पहल के माध्यम से पूरे कर्नाटक में ऑफलाइन और ऑनलाइन डिजिटल डिटॉक्स केंद्र स्थापित किए जाएंगे। ये केंद्र व्यक्तिगत गाइडेंस भी प्रदान करेंगे। कर्नाटक को लेकर स्टैटिक्स gk क्या है? तो कर्नाटक की राजधानी है बेंगलुरु, राज्यपाल है थावरचंद गहलोत, मुख्यमंत्री है सिद्धारमैया। विधान परिषद की 75 सीटें हैं, विधानसभा की 224 सीटें हैं। लोक नृत्य है यक्षगान और ये यहाँ पर कर्नाटक राज्य स्थित है भारत के मैप में। कुछ राज्यों की और योजनाएं जो बाकी रह गई थी उसको अपन कवर कर लेते हैं। मुख्यमंत्री एकल महिला स्वरोजगार योजना उत्तराखंड राज्य सरकार की है। नंदन कानन योजना राजस्थान सरकार की है। अरुणोदय 2.0 योजना असम राज्य सरकार की है। स्टाइपेड योजना केरल राज्य सरकार की है। मुख्यमंत्री शिक्षा पुरस्कार योजना उड़ीसा की है। हर घर आपूर्ति योजना गंगाजल बिहार की है। वन डिस्ट्रिक्ट वन स्पोर्ट्स योजना उत्तर प्रदेश राज्य सरकार की है। मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना मध्य प्रदेश राज्य सरकार की है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अंतरिम केंद्रीय बजट 2024 में 9 से 14 वर्ष की बालिकाओं के लिए किस रोग के टीकाकरण की घोषणा की गई? तो सर्वाइकल कैंसर, जो सर्वाइकल कैंसर है उसके टीकाकरण की घोषणा की गई है अंतरिम केंद्रीय बजट 2024 के अंदर 9 से 14 वर्ष की बालिकाओं के लिए। वित्त मंत्री सीतारमन ने कहा कि सरकार सर्वाइकल कैंसर की रोकथाम के लिए 9 से 14 वर्ष आयु वर्ग की लड़कियों में वैक्सीनेशन को बढ़ावा देगी। भारत की पहली made in India cervical cancer की वैक्सीन है सर्वेवेक। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रख लेना, साइंस और टेक्नोलॉजी में पूछा जा सकता है, सर्वेवेक आप याद रखोगे। सर्वाइकल कैंसर होता क्या है? जो ये गर्भाशय है, यहाँ पर गर्भाशय की गिरवा है, गर्भाशय की जो गिरवा है उसकी जो कोशिकाएं हैं उनमें असामान्य वृद्धि होने लग जाती है तो सर्वाइकल कैंसर हो जाता है। जैसे कि यहाँ की इन कोशिकाओं के अंदर असामान्य वृद्धि होकर कुछ इस प्रकार हो गई है तो इसकी वजह से सर्वाइकल कैंसर होता है। Cervical cancer human papilloma virus के संक्रमण के कारण होती है, तो एचपीवी के कारण होती है। आपने इस इंजेक्शन में एचपीवी लिखा देखा होगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
हाल ही में भारत रत्न से किसे सम्मानित किया गया? तो लाल कृष्ण आडवाणी को भारत रत्न से सम्मानित किया जाने की घोषणा की गई थी। बीजेपी के नेता लाल कृष्ण आडवाणी को देश के सबसे बड़े नागरिक सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया जाएगा। लाल कृष्ण आडवाणी पचासवें व्यक्ति है जिन्हें भारत रत्न दिया जाएगा। इससे पहले तेईस जनवरी को बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री कर्पूरी ठाकुर को भारत रत्न देने का ऐलान किया गया था, वो भी मरणोपरांत। ये है कर्पूरी ठाकुर की एक फोटो, ये है लाल कृष्ण आडवाणी की एक फोटो। भारत रत्न क्या होता है? तो देश का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार होता है। कला, साहित्यिक, विज्ञान, सार्वजनिक सेवा, जनसेवा में उत्कृष्ट योगदान के लिए ये दिया जाता है। भारत रत्न की शुरुआत उन्नीस सौ चौपन में हुई थी। भारत रत्न अलंकरण कांस्य धातु निर्मित एक पीतल के पत्ते के आकार का होता है, जो कि 5.8 इंच लंबा होता है, 4.7 इंच चौड़ा होता है, 3.1 इंच मोटा होता है। कुछ इस प्रकार दिखता है, जिसमें भारत रत्न और सत्यमेव जयते लिखा होता है। इस अलंकरण के मुख्य भाग पर प्लेटिनम से बने सूर्य की आकृति अंकित होती है, जिसके नीचे भारत रत्न शब्द लिखा होता है। इसके पीछे भाग पर राष्ट्रीय चिन्ह होता है और इसके नीचे सत्यमेव जयते लिखा होता है। भारत रत्न प्राप्त करने वाले पहले व्यक्ति सर्वपल्ली राधाकृष्णन, सी राजगोपालाचारी और सी वी रमन थे। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। छियासठवें ग्रैमी अवार्ड 2024 में ग्लोबल म्यूजिक एल्बम का अवार्ड किसे दिया गया? तो वो दिया गया है शंकर महादेवन को दी मोमेंट एल्बम के लिए। दी मोमेंट एल्बम किनका है? तो शंकर महादेवन का है और इनके लिए इनको छियासठवें ग्रैमी अवार्ड 2024 में ग्लोबल म्यूजिक एल्बम का अवार्ड दिया गया था। ग्रैमी पुरस्कार क्या होता है? तो संगीत के क्षेत्र में दिया जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार होता है ग्रैमी पुरस्कार। इसका नाम ग्रामोफोन के नाम पर रखा गया था। देख लीजिए, ग्रामोफोन की तरह दिख रहा है। पहली बार यह पुरस्कार 4 मई उन्नीस सौ उनसठ को प्रदान किया गया था। यह पुरस्कार अमेरिका की रिकॉर्डिंग अकेडमी के द्वारा प्रदान किया जाता है, तो इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है। और जो रिकॉर्डिंग अकादमी है उसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्तावन में हुई थी। ठीक है, ग्रैमी अवार्ड 2024 के लिए प्रमुख विजेता कौन कौन से, उनको एक साथ कवर कर लेते हैं। बेस्ट पॉप सोलो परफॉर्मेंस का अवार्ड दिया गया है माइली साइरस को, जो कि फ्लावर के लिए। बेस्ट पॉप वोकल एल्बम का अवार्ड दिया गया है टेलर स्विफ्ट को मिडनाइट के लिए। बेस्ट एल्बम एस जेटर को दिया गया है एस ओ एस के लिए। बेस्ट परफॉर्मेंस कोको जोक्स को दिया गया है आई सी यू के लिए। रेप एल्बम के लिए ग्रैमी अवार्ड दिया गया है किलर माइक को माइकल के लिए। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? हाल ही में कौन सा देश डिजिटल शेंगेन वीजा जारी करने वाला पहला यूरोपीय संघ का देश बना है? तो फ्रांस। फ्रांस हाल ही में डिजिटल शेंगेन वीजा जारी करने वाला पहला यूरोपीय संघ का देश बना है। ठीक है, फ्रांस ने 2024 ओलंपिक और पैरा ओलंपिक खेलों के लिए डिजिटल शेंगेन वीजा जारी किया है। फ्रांस वीजा प्लेटफॉर्म के माध्यम से लगभग सत्तर हजार वीजा पूरी तरह से ऑनलाइन जारी किए जाएंगे। वीजा आमतौर पर उस देश के दूतावास या वाणिज्यिक दूतावास के द्वारा जारी किया जाता है जहां यात्री जा रहा है। दरअसल शेंगेन वीजा धारक को केवल 90 दिनों से कम या अधिक समय के लिए जर्मनी या अन्य शेंगेन देशों की यात्रा करने का अधिकार देता है। फ्रांस की बात की जाए तो फ्रांस का स्टेटिक्स gk कुछ इस प्रकार है। फ्रांस है वो पश्चिमी यूरोप महाद्वीप के अंदर है। यहाँ पर ये यूरोप महाद्वीप है, यूरोप के पश्चिम के अंदर फ्रांस देश है जिसकी राजधानी पेरिस है।
राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रोन है, इनको आप जानते होंगे। अभी भारत ने जब 26 जनवरी को अपना गणतंत्रता दिवस मनाया था तो उसमें मुख्य अतिथि के रूप में इमैनुअल मैक्रो भारत आए थे। प्रधानमंत्री हैं एलिजाबेथ बोर्न, जिन्होंने इस्तीफा दे दिया है। और फ्रांस के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं, मैंने आपको 50 बार पढ़ा दिया है, इंपॉर्टेंट है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में छाप दो। फ्रांस की मुद्रा है यूरो। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। भारत ने वैश्विक शोकेस के लिए किस देश में भारत पार्क व्यापार क्षेत्र की योजना बनाई है? तो संयुक्त अरब अमीरात। यूएई के अंदर वैश्विक शोकेस के लिए भारत भारत पाक व्यापार क्षेत्र की स्थापना करेगा। क्या है? भारत सरकार संयुक्त अरब अमीरात में एक समर्पित व्यापार क्षेत्र भारत पार्क स्थापित करने की योजना बना रहा है, जिसमें वैश्विक दर्शकों के लिए भारतीय निर्मित वस्तुओं को प्रदर्शित करने और संग्रहित करने के लिए शोरूम और गोदाम होंगे। यानी भारत की हस्तकला हो गया या भारत की ऐसी कोई यूनिक चीज़ हो गई जिनको सेल करना है तो इस बिल्डिंग के अंदर भारत पार्क व्यापार क्षेत्र के अंदर शोरूम के अंदर लगाया जाएगा और गोदाम के अंदर स्टोर किया जाएगा। संयुक्त अरब अमीरात का स्टेटिस्टिक्स क्या है? तो यूएई की राजधानी है अबू धाबी, भाषा है अरबी, आधिकारिक मुद्रा है संयुक्त अरब अमीरात दिरहम। संयुक्त अरब अमीरात यूएई के राष्ट्रपति हैं शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहायन। एक ही नाम है, यूएई के राष्ट्रपति का नाम है शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहायन। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। किर्गिस्तान में नए राष्ट्रीय पशु के रूप में किसे मान्यता दी गई? तो हिम तेंदुए। हिम तेंदुए को किर्गिस्तान ने अपना नया राष्ट्रीय पशु घोषित किया है। ये हिम तेंदुए की एक फोटो है। बात की जाए किर्गिस्तान की, किर्गिस्तान मध्य एशिया का एक देश है जिसकी राजधानी है बिश्केक। राष्ट्रपति हैं सदीर जपारोव, मुद्रा है किर्गिस्तानी सोम। यहाँ पर देख लीजिए ये मैप है इसका किर्गिस्तान का, जो कि मध्य एशिया के अंदर आपको लोकेटेड हो रहा है, भारत के उत्तर के अंदर, और ये किर्गिस्तान का बड़ा मैप है। राष्ट्रपति है सदीर जपारोव, मुद्रा है किर्गिस्तानी सोम। अगला क्वेश्चन, जिनेवा में विश्व व्यापार संगठन जिसको डब्ल्यूटीओ बोलते हैं, विश्व व्यापार संगठन के भारतीय राजदूत का नाम बताइए। तो सेंथिल पांडियन सी। सेंथिल पांडियन सी विश्व व्यापार संगठन में भारतीय राजदूत के रूप में नियुक्त हुए हैं। यह सेंथिल पांडियन सी की एक फोटो है। केंद्र सरकार ने अगले तीन वर्ष के लिए मार्च 2024 से सेंथिल पांडियन सी को जिनेवा में विश्व व्यापार संगठन का भारतीय राजदूत नियुक्त किया है। वे डब्ल्यूटीओ में वर्जेंद्र नवनीत की जगह लेंगे, ठीक है। इनसे पहले वर्जेंद्र नवनीत डब्ल्यूटीओ के अंदर भारतीय राजदूत थे, अब इनकी जगह सेंथिल पांडियन सी लेंगे। बात की जाए विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ की, तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी। मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड के अंदर है। वर्तमान में महानिदेशक कौन है? तो नागोजी ओंकोजो इवेला है। तेरहवां मंत्री स्तरीय सम्मेलन फरवरी 2024 के अंदर अबू धाबी यूएई के अंदर होगा। तो ये हो गया है तेरहवां मंत्री स्तरीय सम्मेलन हो गया फरवरी 2024 के अंदर अबू धाबी यूएई के अंदर विश्व व्यापार संगठन का। अगला क्वेश्चन, एशियाई विकास बैंक का कार्यकारी निदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो विकासशील। विकासशील को एशियाई विकास बैंक का कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया गया है। ये विकासशील की एक फोटो है। बात की जाए एडीबी की, एशियन डेवलपमेंट बैंक, एशियाई विकास बैंक की, तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियासठ में हुई थी। मुख्यालय मनीला फिलीपींस के अंदर है। अगला क्वेश्चन क्या है?
प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष 9 जनवरी को अपन प्रवासी भारतीय दिवस मनाते हैं। क्यों मनाते हैं? क्योंकि 9 जनवरी को जो महात्मा गांधी हैं वो दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटे थे और भारत की आज़ादी में महात्मा गांधी ने अहम योगदान निभाया था। इसके चलते अपन 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाते हैं। महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से भारत आए थे। दक्षिण अफ्रीका का जिक्र हुआ है तो इसको लेकर स्टेटिक्स gk क्या है? तो दक्षिण अफ्रीका अफ्रीका महाद्वीप का एक देश है। अफ्रीका महाद्वीप के दक्षिण के अंदर देश है दक्षिण अफ्रीका। राजधानी है केप टाउन, राष्ट्रपति है सिरिल रामफोसा, मुद्रा है रेंड। ठीक है, ये है सिरिल रामफोसा की फोटो। ये मुद्रा रेंड कुछ इस प्रकार की चलती है और यहाँ पर वर्ल्ड मैप के अंदर दक्षिण अफ्रीका महाद्वीप में यहाँ पर लोकेटेड है दक्षिण अफ्रीका देश और जिसका ये क्लोज मैप है, राजधानी है केप टाउन। अगला क्वेश्चन, देश के पहले डिजिटल राष्ट्रीय संग्रहालय की आधारशिला कहाँ रखी गई? तो हैदराबाद। हैदराबाद में देश के पहले डिजिटल राष्ट्रीय संग्रहालय की आधारशिला रखी गई है। हैदराबाद के सलारगंज संग्रहालय में देश के पहले डिजिटल राष्ट्रीय संग्रहालय की आधारशिला रखी गई है। आधारशिला केंद्रीय संस्कृति मंत्री किशन रेड्डी ने रखी है। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण इस संग्रहालय की स्थापना कर रहा है। इसमें विभिन्न भाषाओं और विभिन्न कलावधि के एक लाख से अधिक शिलालेख रखे जाएंगे। 2023-24 में प्रथम बार क्या क्या चीजें हुई है उसको एक बार रिवाइज कर लेते हैं। जाति जनगणना शुरू करने वाला दूसरा राज्य आंध्र प्रदेश बना है। भारत की पहली 100% इलेक्ट्रिक बाइक टैक्सी की शुरुआत असम राज्य ने शुरू की है। पीएम विश्वकर्मा योजना लागू करने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर बना है। इस लाइन को थ्री स्टार लगा लेना। भारत का पहला गर्ल्स सैनिक स्कूल की शुरुआत मथुरा उत्तर प्रदेश के अंदर की थी। अभी कुछ दिनों पहले ही जनवरी के अंदर योगी आदित्यनाथ और राम राजनाथ सिंह ने मिलकर इसका उद्घाटन किया था। मंगल ग्रह पर रोवर संचालित करने वाली पहली भारतीय महिला अक्षता कृष्णामूर्ति बनी है। देश का पहला डाई स्काई पार्क है वो पेंच टाइगर रिजर्व महाराष्ट्र बना है। अनाथ बच्चों के लिए योजना बनाने वाला पहला राज्य हिमाचल प्रदेश है। देश का पहला एआईसीटी बनेगा लखनऊ उत्तर प्रदेश। तो ये 2023-24 के अंदर पिछले छह महीनों के अंदर प्रथम होने वाली चीजें पने पड़ी हैं जिसका रिवाइज मैंने आपको करवा दिया है। अगला क्वेश्चन, अहमद अवध बिन मुबारक किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो यमन। यमन के नए प्रधानमंत्री बने हैं अहमद अवध बिन मुबारक। यमन की बात की जाए तो यमन पश्चिमी एशिया में स्थित एक देश है। देख लीजिए यहाँ पर ये पश्चिमी एशिया है, यहाँ पर ये यमन लोकेटेड है, जिसकी राजधानी है सना, अस्थायी राजधानी है अदन। तो यमन की दो राजधानी है, एक तो स्थायी राजधानी है जो कि है सना, अस्थायी राजधानी है अदन। मुद्रा है यमनी रियाल। 2011 के बाद यमन राजनीतिक संकट की स्थिति में रहा है। अगला क्वेश्चन, हाल ही में एक महान खिलाड़ी फ्रांज बेकनबाउर का अठहत्तर वर्ष के आयु में निधन हो गया है। वे किस खेल से संबंधित है? तो फुटबॉल से संबंधित है फ्रांज बेकनबाउर, जिनका अठहत्तर वर्ष की आयु में निधन हो गया है। ये जर्मनी देश से संबंधित है। जर्मनी के दिग्गज फुटबॉलर हैं फ्रांज बेकनबाउर, जिनका अठहत्तर वर्ष की आयु में निधन हुआ है। ये फोटो है फ्रांज बेकनबाउर की। बात करते हैं जर्मनी के स्टेटिक्स gk की, तो जर्मनी यूरोप महाद्वीप के अंदर स्थित है। ये महाद्वीप है यूरोप, आप सब जानते हो। उसके अफ्रीका महाद्वीप है, उसके जस्ट उत्तर के अंदर है, वहां पर स्थित है जर्मनी। राजधानी है बर्लिन। राष्ट्रपति है फ्रेन वाल्टर स्टीनमेयर, जिनकी फोटो ये है। मुद्रा है यूरो। ये जर्मनी के बारे में स्टेटिक्स gk था। अगला क्वेश्चन, हाल ही में फ्रांस के सबसे कम आयु के प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो बने हैं ग्रेबियल अटल। ग्रेबियल अटल फ्रांस के सबसे कम आयु के प्रधानमंत्री बने हैं और ये समलैंगिक भी हैं। चौंतीस वर्षीय ग्रेबियल अटल फ्रांस के सबसे कम आयु के प्रधानमंत्री हैं। ग्रेबियल अटल फ्रांस के पहले समलैंगिक प्रधानमंत्री यानी गे प्रधानमंत्री है। राजधानी है फ्रांस की पेरिस, मुद्रा है यूरो। राष्ट्रपति है इमैनुअल मैक्रो, जो कि अभी 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस पर भारत में मुख्य अतिथि के रूप में आए थे, मैंने इसी क्लास में आपको बताया था। प्रधानमंत्री है ग्रेबियल अटल, ठीक है, ग्रेबियल अटल नए प्रधानमंत्री बने हैं। ये यहाँ पर फ्रांस देश स्थित है जिसका ये क्लोज मैप है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रतिवर्ष 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है, क्योंकि 12 जनवरी को ही स्वामी विवेकानंद का जन्म हुआ था और उनकी जयंती के उपलक्ष्य के अंदर ही राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। जनवरी में अपन ने कौन कौन से इंपॉर्टेंट दिवस मनाए हैं वो एक बार रिवाइज करवा देता हूँ। डीआरडीओ का छियासठवां स्थापना दिवस मनाया था एक जनवरी को। चार जनवरी को विश्व ब्रेल दिवस मनाया था। ये दिवस क्या है? तो ब्रेल एक लिपि होती है जो अंधे लोग होते हैं उस लिपि को छूकर पढ़ते हैं। तो ब्रेल लिपि के जो आविष्कारक करता थे उनका जन्मदिन है, तो उसी उपलक्ष्य के अंदर चार जनवरी को विश्व ब्रेल दिवस मनाते हैं। पांच जनवरी को राष्ट्रीय पक्षी दिवस मनाया था। छह जनवरी को विश्व अनाथ युद्ध दिवस मनाया था। सात जनवरी को महायान नववर्ष मनाया था। आठ जनवरी को पृथ्वी घूर्णन दिवस मनाते हैं। नौ जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाते हैं। क्यों मनाते हैं अच्छे से मैंने आपको बता दिया है। दस जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाते हैं। ग्यारह जनवरी को राष्ट्रीय मानव तस्करी जागरूकता दिवस मनाते हैं। बारह जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाते हैं। पंद्रह जनवरी को भारतीय सेना दिवस मनाते हैं। सोलह जनवरी को राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस मनाते हैं। उन्नीस जनवरी को कोक बोरोक दिवस मनाते हैं। बीस जनवरी को पेंगुइन जागरूकता दिवस मनाया जाता है। तेईस जनवरी को पराक्रम दिवस मनाते हैं। चौबीस जनवरी को राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है। वहीं चौबीस जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस भी मनाया गया, जिसकी थीम रखी गई स्थायी शांति के लिए सीखना। पच्चीस जनवरी को राष्ट्रीय मतदाता दिवस और राष्ट्रीय पर्यटन दिवस मनाया गया था। तो ये जनवरी में कुछ इंपॉर्टेंट दिवस अपन ने जो भी कवर किए मैंने आपको रिवाइज करवाने की कोशिश की है। मैं सारी चीज़ें आपको डिटेल्ड एनालिसिस के साथ, इसके आसपास के फैक्ट के साथ बता रहा हूँ। इस क्लास को पूरा देख लेना, पिछले छः महीने के करंट अफेयर में आपका सिंगल क्वेश्चन गलत नहीं होगा। अगर आपको वीडियो की क्वालिटी, कंटेंट की क्वालिटी और मेरी मेहनत अच्छी लग रही है तो आपसे वापस बोलूँगा, लाल वाला बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, बेल वाला आइकन प्रेस कर लेना, जिससे नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। और अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो उसके लिए आपको Telegram channel ज्वाइन करना होगा। Telegram channel के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। आप Instagram पर भी जुड़ सकते हो, जी के स्लैश टिप्स स्लैश आप सर्च करोगे तो अपनी एक Instagram आईडी आएगी, उस पर आप जुड़ सकते हो। Instagram आईडी का जो लिंक है वो भी मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। अगला क्वेश्चन क्या है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने बेरोजगार युवाओं के लिए युवा निधि योजना को शुरू किया है? तो कर्नाटक। कर्नाटक राज्य सरकार ने जो बेरोजगार युवा है उनके लिए युवा निधि योजना को शुरू किया है। इसके अंदर क्या होगा, अगर कोई भी युवा है जिसने कोई डिग्री कर रखे हैं, जिसके अंदर जैसे यूजी पीजी हो गया, बीएससी बीए, कोई भी डिग्री कर रखी है तो उसको तीन हज़ार रुपये बेरोजगारी भत्ता मिलेगा। इसके अलावा जिन्होंने डिप्लोमा कर रखा है उनको पंद्रह सौ रुपये मिलेगा। ऐसी एक योजना शुरू की है कर्नाटक राज्य सरकार ने युवाओं के लिए युवा निधि योजना के नाम से। स्नातक बेरोजगार युवाओं को तीन हज़ार रुपये प्रति महीना, डिप्लोमा वाले बेरोजगारों को पंद्रह सौ रुपये का प्रति महीने भुगतान किया जाएगा।
बेरोजगार युवाओं को दो साल तक भत्ता दिया जाएगा और उनके साथ उनका कौशल प्रशिक्षण भी किया जाएगा, जिससे कि जैसे ही दो साल कंप्लीट हो गए उनके बाद उनको रोजगार पाने में मदद मिल सके। कर्नाटक की राजधानी है बेंगलुरु या बेंगलोर, मुख्यमंत्री है सिद्धारमैया, राज्यपाल है थावरचंद गहलोत। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। बर्नार्डो एरेवलो किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? तो ग्वाटेमाला। ग्वाटेमाला देश के नए राष्ट्रपति बने हैं बर्नार्डो एरेवलो। इनकी फोटो है बर्नार्डो एरेवलो की। ग्वाटेमाला देश के बारे में स्टैटिस्टिक्स gk क्या है? तो ये उत्तरी अमेरिका महाद्वीप का सबसे दक्षिणी हिस्सा है। यह है उत्तरी अमेरिका महाद्वीप, यह है दक्षिण अमेरिका महाद्वीप। उत्तरी अमेरिका महाद्वीप के यहाँ पर दक्षिण के अंदर एक देश है ग्वाटेमाला, जिसके राष्ट्रपति बने हैं बर्नार्डो एरेवलो। राजधानी है ग्वाटेमाला सिटी, राष्ट्रपति बर्नार्डो एरेवलो मैंने बता दिया है। मुद्रा है कुवैत जल, कुवैत जल ग्वाटेमाला की मुद्रा है। ये इसका क्लोज मैप है जिसको आप देख सकते हो। अगला क्वेश्चन, गणतंत्र दिवस परेड 2024 में किस मंत्रालय की झांकी को सर्वश्रेष्ठ झांकी का अवार्ड मिला है? तो संस्कृति, संस्कृति मंत्रालय की जो झांकी है उसको गणतंत्र दिवस परेड 2024 के अंदर सर्वश्रेष्ठ झांकी का अवार्ड दिया गया है। जो Indira Gandhi national centre for art है उसके द्वारा इसकी घोषणा की जाती है। ये सारी झांकियों का विश्लेषण करती है, उनको अच्छे से देखती है। उसके बाद में जो सबसे बेस्ट झांकी होती है उसको अवार्ड देता है Indira Gandhi national centre for arts के द्वारा। संस्कृति मंत्रालय की झांकी थी, उसकी थीम क्या थी? भारत लोकतंत्र की जननी, India the mother of democracy. संस्कृति मंत्रालय की झांकी की थीम थी। ये संस्कृति मंत्रालय का ये झांकी की एक फोटो मैंने आपको यहाँ पर डाली है। वर्तमान में संस्कृति मंत्री कौन है? तो किशन रेड्डी है। Indira Gandhi national centre for arts के बारे में कुछ स्टेटिक gk मैं आपको कवर करवा देता हूं। इसकी स्थापना उन्नीस सौ पिचासी में हुई थी। यह केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय के तहत एक स्वायत्त संस्थान है। गणतंत्र दिवस 2024 की थीम क्या थी? ये इंपॉर्टेंट है, जो मैंने पहले बताई थी, भारत लोकतंत्र की जननी, वो तो संस्कृति मंत्रालय की झांकी की थीम थी। जबकि गणतंत्र दिवस 2024 की थीम अगर आपसे पूछे तो दो थीम रखी गई थी, एक तो विकसित भारत और दूसरी रखी गई थी भारत लोकतंत्र की मातृका। तो भारत लोकतंत्र की मातृका और विकसित भारत गणतंत्र दिवस 2024 की दो थीम थी, जबकि भारत लोकतंत्र की जननी संस्कृति मंत्रालय की झांकी की थीम थी। गणतंत्र दिवस 2024 के मुख्य अतिथि के रूप में फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुअल मैक्रो थे। 2024 में भारत ने अपना पिचहत्तरवां गणतंत्र दिवस मनाया था, यहाँ पर मैंने लिखा भी है 75 रिपब्लिक डे जनवरी 26। अगला क्वेश्चन, भारत ऊर्जा सप्ताह का दूसरा संस्करण किस राज्य में आयोजित किया जाएगा? तो गोवा के अंदर। गोवा के अंदर भारत ऊर्जा सप्ताह का दूसरा संस्करण आयोजित किया गया है। भारत ऊर्जा सप्ताह का दूसरा संस्करण 6 से 9 फरवरी 2024 तक गोवा के अंदर हुआ था। भारतीय ऊर्जा सप्ताह भारत सरकार के पेट्रोलियम, प्राकृतिक गैस मंत्रालय और भारतीय पेट्रोलियम उद्योग महासंघ के द्वारा आयोजित किया जाएगा। इस कार्यक्रम में ऊर्जा के क्षेत्र में भविष्य पर चर्चा की जाएगी। इसको संपन्न कर लिया गया है। प्रमुख राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ कहाँ पर हुए उसका एक बार अपन रिवाइज कर लेते हैं। विंग्स इंडिया 2024 से वो हैदराबाद के अंदर हुआ था। राष्ट्रीय युवा सम्मेलन 2024 से वो नासिक महाराष्ट्र के अंदर हुआ था। विश्व कॉफी सम्मेलन 2023 से बेंगलुरु के अंदर हुआ था। सेमिकॉन इंडिया 2023 से वो गांधीनगर गुजरात में हुआ था। अंतर्राष्ट्रीय एरोस्पेस सम्मेलन 2023 से वो ग्वालियर के अंदर हुआ था। राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस सम्मेलन 2023 से वो महाबलीपुरम के अंदर हुआ था। एशिया पेट्रोकेमिकल उद्योग सम्मेलन 2023 से वो नई दिल्ली के अंदर हुआ था।
पारंपरिक औषधि वैश्विक शिखर सम्मेलन 2023 है वो गांधीनगर के अंदर हुआ था। वैश्विक बौद्ध शिखर सम्मेलन 2023 है वो नई दिल्ली के अंदर हुआ था। सातवां अंतर्राष्ट्रीय धर्म धम्म सम्मेलन है भोपाल के अंदर हुआ था। तो ये प्रमुख राष्ट्रीय सम्मेलन थे जिनकी लोकेशन आपसे पूछी जा सकती है। अगला क्वेश्चन, टी आर ए आई के अध्यक्ष कौन बने हैं? टी आर ए आई क्या होता है? तो telecom regulatory authority of India है, उसके नए अध्यक्ष बने हैं अनिल लाहोटी। अनिल लाहोटी टी आर ए आई के नए अध्यक्ष बने हैं। अनिल कुमार लाहोटी को भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण, जिसकी फुल फॉर्म होती है telecom regulatory authority of India TERI का अध्यक्ष नियुक्त किया है। इन्होंने पी डी वाघेला का स्थान लिया है। नियुक्ति को तीन साल की अवधि के लिए या पैंसठ वर्ष की आयु तक पहुंचने तक मंजूरी दी गई है। या तो ये तीन साल तक अपना कार्यकाल करेंगे या तीन साल से पहले अगर इनकी आयु पैंसठ वर्ष हो जाएगी तो इनका कार्यकाल समाप्त हो जाएगा। भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण है, ये भारत में दूरसंचार क्षेत्र का नियामक है, जिसकी स्थापना बीस जनवरी उन्नीस सौ संतानवे को हुई थी। मुख्यालय नई दिल्ली के अंदर है। अगला question, political history of Assam उन्नीस सौ सैंतालीस से लेकर उन्नीस सौ इकहत्तर पुस्तक का पहला खंड किसने जारी किया है? तो हिमंत बिस्वा शर्मा। हिमंत बिस्वा शर्मा कौन है? तो असम के मुख्यमंत्री हैं और इन्होंने पॉलिटिकल हिस्ट्री ऑफ असम उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ इकहत्तर पुस्तक का पहला खंड जारी कर दिया है। असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा की ये फोटो है और इन्होंने पॉलिटिकल हिस्ट्री ऑफ उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ इकहत्तर का पहला संस्करण यानी खंड एक जारी किया है। इस पुस्तक में, पुस्तक में असम की राजनीतिक इतिहास के बारे में बताया जाएगा। दो हज़ार पच्चीस तक पॉलिटिकल हिस्ट्री ऑफ असम के तीन संस्करण लॉन्च किए जाएंगे। दो हज़ार पच्चीस तक तीनों संस्करण लॉन्च हो जाएंगे। पहला संस्करण लॉन्च हो गया है जिसमें दो हज़ार बीस तक की राजनीतिक घटनाओं को शामिल किया जाएगा। यह था पिछले छह महीने का इंपॉर्टेंट करंट अफेयर जिसको अपन ने अच्छे से कवर करने की कोशिश की। अगर आपने वीडियो को अंत तक देखा है तो आपको बहुत ही फायदा होगा, एग्जाम में सारे क्वेश्चन आपको इसमें से मिल जाएंगे। अब बात होती है क्विज की। मैं कुछ क्वेश्चन पूछूंगा जिनका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। जो भी बच्चे राइट आंसर देंगे उनमें से रेंडमली दो बच्चों को सिलेक्ट किया जाएगा। उनसे पूछा जाएगा वो किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उनको कौन से बुक की रिक्वायर है, वो बुक उनके एड्रेस पर कोरियर की जाएगी। तो आप भी इसके अंदर पार्टिसिपेट हो, आप इसमें भाग लें। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना। अब राइट आंसर आप जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताओ। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में एशिया का सबसे बड़ा नागरिक उड्डयन शो विंग्स इंडिया 2024 कहाँ शुरू हुआ है? ऑप्शन नंबर एक है बेंगलुरु, ऑप्शन नंबर दो है नई दिल्ली, ऑप्शन नंबर तीन है हैदराबाद, ऑप्शन नंबर चार है इनमें से कोई नहीं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के फल कच्ची खरेक को जीआई टैग मिला है? ऑप्शन नंबर एक है गुजरात, ऑप्शन नंबर दो है महाराष्ट्र, ऑप्शन नंबर तीन है हिमाचल प्रदेश, ऑप्शन नंबर चार है इनमें से कोई नहीं। इन दो क्वेश्चन के राइट आंसर जल्दी से आपको कमेंट बॉक्स में देने हैं। जो भी बच्चे राइट आंसर देंगे उनमें से दो बच्चों को सेलेक्ट किया जाएगा। और इस गिव में पार्टिसिपेट करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस करना और वीडियो को लाइक करना जरूरी है। उसके बाद ही आप इसके अंदर पार्टिसिपेट कर पाओगे। तो कमेंट बॉक्स में जल्दी से इन दो के राइट आंसर बताओ और आप बताओ कौन सी बुक आपको चाहिए वो मैं आपको कुरियर करवा दूंगा। क्लास को पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको वीडियो की क्वालिटी और कंटेंट की क्वालिटी अच्छी लगी है तो आपको क्या करना है वो आप सबको पता है। आपको आगे किस टॉपिक पर क्लास चाहिए वो भी मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना। मिलते हैं फिर किसी नए सेशन के साथ, तब तक अपनी पढ़ाई जारी रखो, अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखो। टेक केयर, जय हिंद।